हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे क्विक स्टडी चैनल में, जिसमें मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ राजस्थान पशु परिचर के PART B की महत्वपूर्ण प्रश्न सीरीज। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। स्टूडेंट, आज हम बात कर रहे हैं पशु परिचर के PART B की CLASS 7 के बारे में। अब तक हमने 6 क्लास कंप्लीट कर ली है। अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो चैनल पर जा कर के फटाफट से उन वीडियोज़ को देख लें, ताकि आपको आगे वाली जो वीडियो है वह काफ़ी शानदार तरीके से समझ में। और हमारी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूलें। आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को वीडियो शेयर करेंगे तो वो भी अपनी पशु परिचर तैयारी का आकलन टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से काफ़ी शानदार तरीके से कर सकते हैं। तो स्टूडेंट, चलते हैं आज के जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन होने वाला है उसकी ओर देखते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आज का क्या है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, दूध में वसा किस रूप में उपस्थित होती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए विलयन, ऑप्शन बी कोलाइड, ऑप्शन सी है पायस, ऑप्शन डी है अस्थिर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में सही आंसर है ऑप्शन सी पायस के रूप में दूध में जो वसा होती है वह उपस्थित होती है। साथ ही साथ मैं आपको यह बता दूं, जो कोलाइड है वह प्रोटीन होता है, यानी कि जो प्रोटीन होता है वो कोलाइड के रूप में उपस्थित होता है। और जो खनिज लवण है और जो लैक्टोज है वह विलयन के रूप में उपस्थित होता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, फ्रोजन सीमन का भंडारण किया जाता है। तो हमारे ऑप्शन है option A minus seventy nine degree centigrade C O two minus एक, ऑप्शन बी है माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेंटीग्रेड तरल नाइट्रोजन, ऑप्शन सी है माइनस दो सौ छिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड तरल हीलियम, ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन डी, जो फ्रोजन सीमन है उसका भंडारण तीनों तरीके से किया जाता है। जो तीनों टेम्परेचर है उनमें हम फ्रोजन सीमन का भंडारण कर सकते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, विश्व का प्रथम क्लोनिंग पशु है। ऐसा कौन सा पशु है जिसको विश्व में पहली बार क्लोनिंग किया गया था? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए भेड़, ऑप्शन बी भैंस, ऑप्शन सी बकरी, ऑप्शन डी है गाय। क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है ऑप्शन ए भेड़, जो कि विश्व का प्रथम क्लोनिंग पशु है। और मैं आपको बता दूं, जो क्लोनिंग होती है उसका अर्थ होता है किसी प्राणी की कोशिकाओं व डीएनए से रिप्लिकेशन द्वारा समान प्राणी तैयार करना, हूबहू प्राणी तैयार करना। जैसे पहले जिस भेड़ का प्राणी तैयार किया था वैसी ही दिखने वाली भेड़ बनाना, जिसके अंदर दोनों में जो डीएनए होते हैं वह समान रूप से होते हैं। और मैं आपको बता दूं, जो प्रथम क्लोनिंग किया गया था भेड़, उसका नाम डोली रखा गया था। और इसका विकास उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर रोसलिन स्कॉटलैंड के रोसलिन विश्वविद्यालय में डॉक्टर कैम्बेल व इयान विलमुट के द्वारा किया गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, एक ही नस्ल के साथ असंबंधित शुद्ध नस्ल के पशुओं के बीच क्रॉस को कहा जाता है। तो हमारे ऑप्शन है option A out crossing, option B है क्रॉस ब्रीडिंग, ऑप्शन सी है क्रिस क्रॉस, ऑप्शन डी है back cross. Question number four का सही आंसर है ऑप्शन ए आउट क्रॉसिंग। एक ही नस्ल के साथ असंबंधित शुद्ध नस्ल के पशुओं के बीच जो क्रॉस करवाया जाता है उसे आउट क्रॉसिंग कहा जाता है। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं, जो बैक क्रॉस होता है वह एक संकर नस्ल पशु का क्रॉस शुद्ध माता पिता के साथ किया जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, छत्ते के समान दिखाई देने वाला पेट का प्रारूप है। तो हमारे ऑप्शन है option A rumen, option B reticulum, option C omasum, option D है एबोमेजम। क्वेश्चन नंबर फाइव में सही आंसर है ऑप्शन बी रेटिकुलम, जो कि छत्ते के समान दिखाई देने वाला पेट का प्रारूप है। और मैं आपको बता दूं, जो रुमेन होता है वह पेट का सबसे बड़ा भाग होता है। और जो एबोजेटम में एबोजेटम पेट का जो पीएच मान होता है वह पीएच दो होता है। तो साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, ये अम्लीय प्रकृति का होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, मुर्गियों में रिकेट्स रोग का कारण है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए विटामिन ए की कमी, ऑप्शन बी विटामिन डी की कमी, option C vitamin B two की कमी, ऑप्शन डी है विटामिन सी की कमी। क्वेश्चन नंबर सिक्स में सही आंसर है ऑप्शन बी विटामिन डी की कमी, जो कि मुर्गियों में रिकेट्स रोग का कारण है। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं, जो विटामिन ए है उसकी कमी से न्यूट्रिशनल रोग हो जाता है। और जो we to है उसकी कमी से पैरों की अंगुलियों का पक्षाघात हो जाता है, यानी कि पैरों की जो अंगुलियां हैं उनमें पैरालिसिस हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, आठ से दस माह की आयु के चूजों को दिया जाने वाला राशन कहलाता है। तो हमारे ऑप्शन है option A starter ration, option B grower ration, option C है लेयर राशन, ऑप्शन डी है fleshing ration. Question number seven में सही आंसर है ऑप्शन बी ग्रोवर राशन, जो कि आठ से दस माह की आयु में चूजों को दिया जाने वाला राशन कहलाता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, यह जो ग्रोवर राशन है वह एक दिन की आयु से लेकर आठ सप्ताह की आयु तक दिया जा सॉरी जो स्टार्टर राशन है वह राशन एक दिन से शुरू होकर आठ सप्ताह तक की आयु तक दिया जाने वाला राशन है। और जो बीस सप्ताह से अधिक आयु के चूजों को दिया जाने वाला राशन है वह लेयर राशन कहलाता है। और जो गर्भित मादा को छः माह की आयु के बाद में दिया जाने वाला राशन है वह फ्लेशिंग राशन कहलाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, अंडे की आंतरिक गुणवत्ता निर्धारित की जाती है। तो हमारे ऑप्शन है option A calendar, option B lactometer, option C है ब्यूटायरोमीटर, ऑप्शन डी है स्ट्रेप्टोमीटर। क्वेश्चन नंबर एट में सही आंसर है ऑप्शन ए कैलेंडर। अंडे की जो आंतरिक गुणवत्ता निर्धारित की जाती है उसे कैलेंडर के कैंडलर कहते हैं। क्या बोला जाता है उसको? कैंडलर बोला जाता है। साथ ही साथ मैं आपको यह बता दूं, जो पोल्ट्री का निर्माण हाउस है वह पूर्व पश्चिम दिशा में किया जाता है, जिससे सूर्य की सीधी किरणें सीड पर गिरने से सीड गर्म होने से क्या किया जाता है, बचाया जाता है, जिससे जो अंडे की आंतरिक गुणवत्ता होती है वह अच्छी रहती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, मुर्गियों में बंधियाकरण की क्रिया कहलाती है। तो हमारे ऑप्शन है option A cannibalism, option B caponization, option C है इंक्यूबेशन, ऑप्शन डी है डीवर्मिंग। क्वेश्चन नंबर नाइन में सही आंसर है ऑप्शन बी कैपोनाइजेशन क्रिया कहलाती है। जो मुर्गियों में बंदीकरण क्रिया होती है उसे कैपोनाइजेशन कहते हैं। साथ ही साथ मैं आपको यह बता दूं, जो आठ माह के आठ माह से कम आयु के नर चूजे होते हैं उनको वर्षण की हटाने की क्रिया क्या बोला जाता है, कैपोनाइजेशन, जिसे बंधियाकरण भी कहा जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, केटलो प्रजाति का संस्करण है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए विदेशी गाय इंटू याक, ऑप्शन बी है अमेरिकन भैंस इंटू विदेशी गाय, ऑप्शन सी है ऊंट इंटू लामा, ऑप्शन डी है घोड़ी इंटू गधा। क्वेश्चन नंबर टेन में सही आंसर है ऑप्शन बी अमेरिकन भैंस इंटू विदेशी गाय का संकरण होने के बाद में जो केटलो प्रजाति बनती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जब दो अलग अलग प्रजातियों के जानवरों का प्रजनन करवाया जाता है तो ये प्रजातीय जो कहलाता है वह प्रजातीय संकरण कहलाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्न में से भैंस की नस्ल सुधार के लिए सबसे अच्छी प्रजनन पद्धति कौन सी है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए क्रॉस प्रजनन, ऑप्शन बी चयनित प्रजनन, ऑप्शन सी है लाइन प्रजनन, ऑप्शन डी है grading up. Question number eleven में सही आंसर है ऑप्शन बी चयनित प्रजनन, जो कि भारत में भैंस की नस्ल सुधार के लिए सबसे अच्छी प्रजनन विधि है।
साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, गाय, भेड़, बकरी में नस्ल सुधार के लिए जो सबसे अच्छी प्रजनन पद्धति है वह क्रॉस प्रजनन है। और जो मुर्गी, सुअर की नस्ल सुधार के लिए सबसे अच्छी पद्धति है वह लाइन प्रजनन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पूर्वजों के प्रदर्शन के प्रदर्शनों के आधार पर चयन का आधार कहलाता है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए व्यक्तिगत चयन, ऑप्शन बी परिवार चयन, ऑप्शन सी है संतति परीक्षण, ऑप्शन डी है वंशावली चयन। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में सही आंसर है ऑप्शन डी वंशावली चयन, जो कि पूर्वजों के प्रजनन पर सॉरी पूर्वजों के प्रदर्शनों के आधार पर चयन का आधार कहलाता है। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं, जो व्यक्तिगत चयन है वह स्वयं के प्रदर्शन के आधार पर संतति परीक्षण किया जा वो आधार पर चयन किया जाता है। और जो संतानों के प्रदर्शन के आधार पर किया जाता है वह संतति परीक्षण कहलाता है। और जो संबंधियों के प्रदर्शन के आधार पर किया जाता है वह परिवार चयन कहलाता है। और मैं आपको साथ ही साथ इसके साथ ये बता दूं, जो सबसे अच्छा चयन का आधार है यह संतति परीक्षण को माना जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, डेयरी गाय में औसत दूध काल होता है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए तीन सौ दिन, ऑप्शन बी तीन सौ तीस दिन, ऑप्शन सी तीन सौ पचास दिन, ऑप्शन डी है दो सौ अस्सी दिन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में सही आंसर है ऑप्शन ए तीन सौ, जो तीन सौ दिन जो डेयरी गाय में औसत दूध का काल होता है, जो दूध देने के दिन होते हैं वह तीन सौ दिन होते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो भैंस होती है उसके अंदर भी दूध देने का जो काल होता है वह तीन सौ दिन का होता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भेड़ में समागम की क्रिया क्या कहलाती है? जो भेड़ में समागम की क्रिया है उसे क्या कहा जाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A serving, option B covering, option C Lakhana, option D है टपिंग। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में सही आंसर है ऑप्शन बी कवरिंग। जो भैंस में सम, भेड़ में समागम की क्रिया होती है वह कवरिंग कहलाती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो गाय, भैंस, बकरी में समागम की क्रिया होती है उसे सर्विंग कहते हैं। और जो घोड़ी के अंदर समागम की क्रिया होती है उसे कवरिंग कहा जाता है। स्टूडेंट फोर्टीन नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी टपिंग। जो भेड़ में समागम की क्रिया होती है वह टपिंग कहलाती है। और जो ऊंट में समागम की क्रिया होती है उसे लखाना कहा जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, गाय में प्रसव क्रिया क्या कहलाती है? तो हमारे ऑप्शन है option A coupling, option B lambing, option C kidding, option D है फोलिंग। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में सही आंसर है गाय में जो प्रसव की क्रिया है वो कोल्विंग कहलाती है। साथ ही साथ जो भेड़ में प्रसव की क्रिया होती है वो लेबिंग कहलाती है और जो घोड़ी में प्रसव की क्रिया होती है वो फोलिंग कहलाती है। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। स्टूडेंट, अगर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर पता है तो आप भी कमेंट के माध्यम से उनका जवाब दे सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि आपके फ्रेंड्स भी पशु परिचर की तैयारी कर रहे हैं तो वो अपनी तैयारी का आकलन काफ़ी शानदार टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से कर सकें। तो हमारा अगला क्वेश्चन है सिक्सटीन, भैंस की मांस वाली नस्ल, भैंस की मांस वाली नस्ल होती है। स्टूडेंट क्वेश्चन में थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक है, इसमें मैं आपको बता दूं क्या लिखा हुआ है। भैंस की मांस वाली नस्ल में गर्भकाल, गर्भकाल होता है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 150 दिन, ऑप्शन बी 145 दिन, ऑप्शन सी 155 दिन, ऑप्शन डी 140 दिन। क्वेश्चन नंबर 16 में सही आंसर है ऑप्शन बी 145 दिन। जो भेड़ की मांस वाली नस्ल है उस नस्ल में गर्भकाल 145 दिन होता है और जो भेड़ की ऊन वाली नस्ल है उस नस्ल में गर्भकाल 150 दिन होता है और जो बकरी का गर्भकाल होता है वो 155 दिन का होता है और जो ऊँटनी में गर्भकाल होता है वो 390 दिन का होता है। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, भैंस का मांस कहलाता है। तो हमारे ऑप्शन है option A beef, option B केरा beef, option C game, option D है व्हील। क्वेश्चन नंबर 17 में सही आंसर है option A, sorry option B, जो भैंस का मांस है वह केरा बीफ कहलाता है। साथ ही साथ मैं आपको यह बता दूं जो खरगोश का मांस है वह गेम कहलाता है, जो गाय का मांस होता है वह बीफ कहलाता है और जो भेड़ का मांस होता है वह मटन कहलाता है और बकरी का जो मांस होता है वह चेवण कहलाता है। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, भेड़ का बधियाकृत किया हुआ नर क्या कहलाता है? जो भेड़ का बधियाकृत या बंदीकरण जो किया जाता है वह नर क्या कहलाता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए बुलोक या स्टीयर, ऑप्शन बी है वीडर या वेदर, ऑप्शन सी है गोल्ड या गेल्डिल, ऑप्शन डी है केपेन। क्वेश्चन नंबर 18 में सही आंसर है ऑप्शन बी विद विडर या वेदर, जो कि भैंस का बधियाकरण नर है वह विडर या वेदर कहलाता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो गाय और भैंस का बधियाकरण किया हुआ नर है वह बुलोक या स्टीयर कहलाता है और जो घोड़े का बधियाकरण नर है वह गेल्ड या गेल्डिंग कहलाता है और जो मुर्गियों का बधियाकरण किया हुआ नर है वह कैंपन कहलाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, बधियाकृत की हुई मादा को जाना जाता है। जिस मादा का बंधियाकरण कर दिया जाता है उस मादा को क्या कहा जाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A spayed, option B bellowing, option C bleating, option D है क्रोइंग। क्वेश्चन नंबर 19 में क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में सही आंसर है ऑप्शन ए स्पेड, जो कि बंध्याकृत की हुई मादा को बोला जाता है। मैं आपको बता दूं, जितने भी पशु पक्षियों की बंध्याकरण की हुई माता होती है उन्हें सबको स्पेड कहा जाता है। गाय भैंस की आवाज़ को बेलोइंग कहते हैं, भेड़ बकरी की आवाज़ को ब्लीटिंग कहते हैं, चूजों की आवाज़ को क्रोइंग कहते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्न में से मुर्रा समूह की भैंस नहीं है। तो हमारे ऑप्शन है option A Nili Ravi, option B Godavari, option C Kundi, option D है मेहसाणा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में सही आंसर है ऑप्शन डी मेहसाणा। मेहसाणा जो मुर्रा समूह की भैंस नहीं है। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं, जो मेहसाणा, सूरती और जाफराबादी जो नस्ल है ये गुजरात समूह की नस्ल है। साथ ही साथ एक क्रिया होती है जानवरों के अंदर, वो बेवोविंग होती है, बेलोविंग होती है। इसके अंदर जो जानवर है पानी या कीचड़ में लौटते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, जाफराबादी नस्ल का उत्पत्ति स्थान माना जाता है। तो हमारे ऑप्शन है option A Etawah UP, option B है गिरी जंगल गुजरात, ऑप्शन सी है सूरत गुजरात, ऑप्शन डी है फिरोजपुर पंजाब। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में सही आंसर है ऑप्शन बी गिरी जंगल या गुजरात, जो कि जाफराबादी नस्ल की उत्पत्ति स्थान माना जाता है। साथ ही साथ जो मुर्रा भैंस की उत्पत्ति स्थान है वह दिल्ली है और जो नीली रावी भैंस का उत्पत्ति स्थान है वह फिरोजपुर पंजाब है और जो सूरती नस्ल का उत्पत्ति स्थान है वह सूरत गुजरात है और जो भदावरी नस्ल है उसका जो उत्पत्ति स्थान है वह इटावा यूपी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, भैंस नस्लों में सबसे लंबा दूध काल कौन सी नस्ल का है? तो हमारे ऑप्शन है option A Murrah, option B Surti, option C Bhadawari, option D है मेहसाणा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में सही आंसर है ऑप्शन डी मेहसाणा। मेहसाणा भैंस नस्ल का सबसे लंबा दूध काल होता है। साथ ही साथ मैं आपको यह बता दूं, जो मेहसाणा नस्ल है यह मुर्रा प्लस सूरती का मिश्रण है और जो भदावरी नस्ल की भैंसें होती है उनकी दूध में सर्वाधिक तेरह प्रतिशत क्या पाई जाती है, वसा पाई जाती है। साथ ही साथ जो नीली रावी होती है इसकी दूध में सबसे कम क्या पाई जाती है, वसा पाई जाती है और ये चार प्रतिशत होती है। और जो सूरती नस्ल की पशु है या भैंस है उसके सींग हंसिया के आकार के होते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, भैंस की सबसे भारी नस्ल कौन सी है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए जेरांगी, ऑप्शन बी है जफराबादी, ऑप्शन सी है नीली रावी, ऑप्शन डी है मुर्रा। क्वेश्चन नंबर 23 में सही आंसर है ऑप्शन बी जाफराबादी भैंस की सबसे भारी नस्ल मानी जाती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जाफराबादी भैंस की नस्ल के सींग नीचे की ओर मुड़े हुए होते हैं और जो जेरांगी नस्ल है यह सबसे छोटी नस्ल है और जो नीली रावी है इसको पंचकल्याणी या पंचभद्रा भी कहते हैं, पंचकल्याणी या पंचभद्रा भी कहा जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, विश्व की सबसे श्रेष्ठ भैंस की नस्ल कौन सी है? तो हमारे ऑप्शन है option A Mehsana, option B Bhadawari, option C Murrah, option D है टोडा। क्वेश्चन नंबर 24 में सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 24 है सर्वश्रेष्ठ भैंस की नस्ल कौन सी है? हमारे ऑप्शन है मेहसाणा, भदावरी, मुर्रा, टोडा। क्वेश्चन नंबर 24 में सही आंसर है ऑप्शन सी मुर्रा। मुर्रा जो कि विश्व में सर्वश्रेष्ठ भैंस की नस्ल मानी जाती है। साथ ही साथ मैं आपको यह बता दूं, जो मुर्रा नस्ल है यह सबसे ज़्यादा दूध देने वाली नस्ल है और जो टोडा नस्ल होती है ये सबसे ज़्यादा उग्र नस्ल है, जिसे शैतानी नस्ल बोला जाता है, वह है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में से गाय की दुधारू नस्ल है? तो हमारे ऑप्शन है option A Sahiwal, option B Haryana, option C Kankrej, option D है Amrit Mahal. Question number 25 में सही आंसर है ऑप्शन ए साहिवाल, जो कि गाय की दुधारू नस्ल है। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं, जो साहिवाल नस्ल है ये सबसे ज़्यादा दूध देने वाली देसी नस्ल है और सर्वाधिक लैक्टोज प्रतिशत इसके दूध में पाया जाता है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, साहिवाल जो नस्ल है इसकी त्वचा ढीली होती है, जिसके कारण इसे लोहा कहा लोला कहा जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, गाय की दोहरे उद्देश्य की उपयोगिता के लिए सर्वश्रेष्ठ सबसे सर्वश्रेष्ठ नस्ल कौन सी है? तो हमारे ऑप्शन है option A Haryana, option B Kankrej, option C Mewati, option D है Thar Parkar. Question number 26 में सही आंसर है ऑप्शन ए हरियाणा। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं, जो कांकरेज नस्ल है ये भारत की सबसे भारी नस्ल में आती है, जो सवाई चाल के लिए प्रसिद्ध है। जो कांकरेज नस्ल है उसकी सवाई चाल, ये अपनी सवाई चाल के लिए प्रसिद्ध है। साथ ही साथ जो थार पारकर नस्ल है ये अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए जानी जाती है और इस थार पारकर नस्ल में शरीर का रंग बदलने की क्षमता पाई जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, भारतीय गोवंश में सबसे लंबा दूधकाल कौन सी नस्ल का है? तो हमारे ऑप्शन है option A Gir, option B Sahiwal, option C red Sindhi, option D है थार पारकर।
क्वेश्चन नंबर 27 का सही आंसर है ऑप्शन ए गिर। गिर नस्ल का सबसे लंबा दूध काल है भारतीय गोवंश में। मैं आपको बता दूं इसका जो दूध काल का समय है वह 325 दिन का होता है और ये भारतीय गायों में सबसे अधिक है। अमृत महल नस्ल भारत की सबसे अच्छी भारवाहक नस्ल है, जबकि राजस्थान की सबसे अच्छी भारवाहक नस्ल नागौरी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, कांकरेज नस्ल की उत्पत्ति स्थान माना जाता है। तो हमारे ऑप्शन है option A Kathiawar, option B Kutch का Rann, option C Montgomery, option C है सिंध प्रांत। क्वेश्चन नंबर 28 में सही आंसर है ऑप्शन बी कच्छ का रण, जो कि कांकरेज नस्ल का उत्पत्ति स्थान माना जाता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो मोटेंगोमेरी है यह साहिवाल नस्ल का उत्पत्ति स्थान है, जो कि पाकिस्तान के अंदर पड़ता है। और जो थारपारकर नस्ल का उत्पत्ति स्थान है यह सिंध प्रांत है, जो कि पाकिस्तान के अंदर पड़ता है। और जो गिर गाय का उत्पत्ति स्थान है यह गुजरात के अंदर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, विश्व की सबसे छोटी गाय की नस्ल कौन सी है? तो हमारे ऑप्शन है option A Vechur, option B Kangayam, option C Khillari, option D है Amrit Mahal. Question number 29 में सही आंसर है ऑप्शन ए वेचूर, जो कि विश्व की सबसे छोटी गाय की नस्ल मानी जाती है। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं केगा गायम नस्ल को तमिलनाडु का गौरव कहा जाता है, जो तमिलनाडु का गर्व या गौरव कहा जाता है। और जो खिल्लारी नस्ल है वह महाराष्ट्र की सबसे अच्छी बोझा ढोने वाली नस्ल मानी जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, विश्व में सबसे लंबा दूध काल कौन सी गाय की नस्ल का होता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Holstein Friesian, option B Jersey, option C brown Swiss, option D है आयरशायर। क्वेश्चन नंबर 30 का सही आंसर है ऑप्शन बी जर्सी। जर्सी गाय का विश्व में सबसे लंबा दूध काल होता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इसके दूध में सबसे ज़्यादा लैक्टोज होती है और ये 5% होती है। इसे ब्राउन स्विस नस्ल भी कहते हैं। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं जो गाय की सबसे सुंदर विदेशी नस्ल है वह आयरशायर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल द्वारा विकसित गाय की संकर नस्ल है। हमारे ऑप्शन है option A Karan Swiss, option B Karan Fries, option C है फ्रिस वॉल, ऑप्शन डी है ए व बी दोनों। क्वेश्चन नंबर 31 का सही आंसर है ऑप्शन डी ए व बी दोनों। जो करण स्विच और करण फ्राइस है ये राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल द्वारा विकसित की गई गाय की संकर नस्ल है। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं जो कर्ण स्विच नस्ल का क्रॉस है ये ब्राउन स्विच साहिवाल से करवाया गया था, जिससे क्या हुआ, कर्ण स्विच नस्ल उत्पन्न हुई। और जो कर्ण फ्राइस का क्रॉस है ये H F into Thar Parkar से करवाया गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है question number thirty two, C S W R I Avikanagar Tonk द्वारा विकसित भेड़ की संकर नस्ल है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अविकालीन, ऑप्शन बी अविवस्त्र, ऑप्शन सी अविमास, ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में सही आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। जो C S W R I Avikanagar Tonk है उसके द्वारा ये तीनों अविकालीन, अविवस्त्र और अविमास तीनों नस्लें विकसित की गई है। मैं आपको बता दूं जो अविकालीन नस्ल है इसमें जो क्रॉस करवाया गया था वह रेम्बुले नर इंटू मालपुरा मादा के क्रॉस से उत्पन्न अविकालीन है। साथ ही साथ जो अविवस्त्र है इसमें रेम्बुले इंटू चोकला जो मादा है उसका प्रजनन करवाने के बाद में अविवस्त्र हुआ। साथ ही साथ जो तीसरी है अविमास, इसके अंदर जो क्रॉस करवाया गया था वो डोर्क सेट व Suffolk into sorry cross Malpura एवं सोनाड़ी नस्ल है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, विश्व की सबसे अच्छी महीनतम ऊन वाली भेड़ की नस्ल है। तो हमारे ऑप्शन है option A merino, option B Lincoln, option C Karakul, option D है सफोक। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में सही आंसर है ऑप्शन ए मरीनो, जो कि विश्व की सबसे अच्छी महीनतम ऊन वाली भेड़ की नस्ल है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं भेड़ की सबसे भारी व सबसे लंबी नस्ल लिंकन है, जो इंग्लैंड में उत्पन्न हुई थी। और जो सबसे अच्छी पेल्ट नस्ल है वह कराकुल है, जिसका उत्पत्ति स्थान उज्बेकिस्तान है। और जो सबसे अच्छा मटन देने वाली नस्ल है, सॉरी जो सबसे अच्छा मटन देने वाली नस्ल है उसका उत्पत्ति स्थान इंग्लैंड है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, भेड़ की उत्तर पश्चिम शुष्क एवं अर्ध शुष्क क्षेत्र की नस्ल है। तो हमारे ऑप्शन है option A Chokla, option B Sonadi, option C Marwari, option D उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में सही आंसर है उपयुक्त सभी। भेड़ की जो उत्तर पश्चिमी शुष्क व अर्धशुष्क क्षेत्र की नस्लें हैं ये सोनाड़ी, चोकला, मारवाड़ी, चोकला है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो मेवाड़ संभाग की सर्वश्रेष्ठ नस्ल है वह सोनाड़ी है, जिसके कान चरते समय जमीन पर स्पर्श करते हैं।
साथ ही साथ जो चोकला नस्ल है कि नाक रोमन राजस्थान की मेरिनो नस्ल कहलाती है, रोमन अंकों की तरह होते हैं और इसे राजस्थान की मेरिनो नस्ल कहते हैं। और जो मारवाड़ी नस्ल है जो सबसे ज़्यादा रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, भेड़ की सबसे ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाली नस्ल है। तो हमारे ऑप्शन है option A Mandya, option B Nellore, option C Gerol, option D है नाली। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में सही आंसर है ऑप्शन सी गेरोल, जो कि भेड़ की सबसे ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाली नस्ल है। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं, भारत की जो सबसे बड़ी नस्ल है वह नेल्लोर है, जिसे बकरी जैसी भेड़ भी कहते हैं। कौन सी? बकरी जैसी भेड़ नेल्लोर को बोला जाता है। ये भारत की सबसे बड़ी नस्ल है। और जो मांड्या है ये सबसे छोटी नस्ल है। और जो गेरोल नस्ल है ये एफ ई, जो गेरोल नस्ल है इसके अंदर F E C B gene पाई जाती है, जिसके कारण ये अधिक बच्चे देती है। नाली भेड़ की ऊन पीले रंग की होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। स्टूडेंट, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आप पशु परिचर के पार्ट बी की टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से अपनी तैयारी का काफ़ी शानदार तरीके से आकलन कर पाए। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, तोता जैसा मुखावट किस नस्ल की विशेषता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Jaisalmeri, option B Gaddi, option C Bakarwal, option D है पुंगल। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में सही आंसर है option C, sorry option A Jaisalmeri, जो कि तोता जैसा मुखावट वाली नस्ल की विशेषता। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं, जो बखरवाल नस्ल है उसकी ऊन से लोई बनाई जाती है। और जो गद्दी नस्ल है, जो गद्दी नस्ल है उसकी ऊन से कुल्लू सोल तैयार किए जाते हैं। और ये जो पुंगल है ये बीकानेर की नस्ल है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, बकरी की कौन सी नस्ल से मोहरे प्राप्त की जाती है? तो हमारे ऑप्शन है option A Saanen, option B है अंगोरा, ऑप्शन सी है एंग्लो न्यूबियन, ऑप्शन डी है टोगनबर्ग। क्वेश्चन नंबर बी में सही आंसर है so sorry question number thirty seven में सही आंसर है ऑप्शन बी अंगोरा, जो कि बकरी की मोहरे प्राप्त वाली नस्ल है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो सानेन नस्ल है इसे दूध की रानी भी कहा जाता है। जो अंगोरा भेड़ नस्ल है ये बकरी जैसी दिखने वाली, सॉरी भेड़ जैसी दिखने वाली बकरी है। साथ ही साथ जो एंग्लो न्यूबियन नस्ल है को बकरियों की जर्सी गाय भी कहा जाता है। जो एंग्लो न्यूबियन है उसे बकरियों की जर्सी गाय भी कहा जाता है। और जो टोगेनबर्ग है ये विश्व में सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, प्रोटीन का किण्वन कौन से जीवाणु द्वारा होता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Streptococcus lactis, option B है बेसिलस सुबेटिलिस, ऑप्शन सी है स्यूडोमोनास फ्रेंजाई, ऑप्शन डी है Lactobacillus thermophilus. Question number thirty eight में सही आंसर है ऑप्शन बी बेसिलस सुबेटिलिस, जो कि प्रोटीन का किण्वन जीवाणु द्वारा होता है वह है बेसिलस सुबोटिलिस। साथ ही साथ मैं आपको यह बता दूं, जो कार्बोहाइड्रेट का किण्वन है ये स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस के द्वारा होता है और जो वसा का किण्वन होता है वह सूडोमोनास फ्रेंजाई द्वारा होता है। और जो दूध को दही में जो बदला जाता है वह लैक्टोबैसिलस थर्मोफिलस द्वारा होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, राजस्थान के कामधेनु के नाम से प्रसिद्ध गाय की नस्ल है। तो हमारे ऑप्शन है option A Nagauri, option B Kankrej, option C Rathi, option D है Thar Parkar. Question number thirty nine में सही आंसर है ऑप्शन सी राठी, जिसे कामधेनु के नाम से जाना जाता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो राठी नस्ल है ये बीकानेर और गंगानगर में सर्वाधिक पाई जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, भारत की सबसे भारी बकरी की नस्ल कौन सी है? तो हमारे ऑप्शन है option A Barbari, option B Jamnapari, option C Jakhrana, option D है ब्लैक बंगाल। क्वेश्चन नंबर फोर्टी में सही आंसर है ऑप्शन बी जमुनापारी, जो कि भारत की सबसे भारी बकरी की नस्ल है। साथ ही साथ मैं आपको यह बता दूं, ये बड़ी होने के साथ साथ सबसे सुंदर नस्ल भी है। इसकी रोमन नाक होती है, घड़ी के पेंडुलम की तरह लटके हुए कान इसकी मुख्य विशेषता होते हैं। और जो बारबरी नस्ल है, इस नस्ल को सिटी गोट या बैक यार्ड गोट कहा जाता है। भारतीय बकरियों में सर्वाधिक वसा जो पाँच प्रतिशत होती है यह बराबरी में पाई जाती है। और जो ब्लैक बंगाल है, इस नस्ल का मांस सबसे उच्च कोटि का होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, पश्मीना बकरी की नस्ल कौन सी नस्ल से प्राप्त होता है? जो पश्मीना है वह बकरी की कौन सी नस्ल से प्राप्त होता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Chegu, option B Changthangi, option C A व बी दोनों, ऑप्शन डी है मालाबारी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन में सही आंसर है ऑप्शन सी चेंगू और चेंगथेंगी, जो कि पश्मीना देने वाली बकरी की नस्लें हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, बीटल नस्ल के बकरों में डाढ़ी पाई जाती है और जो कच्ची नस्ल की बकरी में सर्पिलाकार सींग पाए जाते हैं। ब्लैक बंगाल नस्ल देसी नस्लों में सबसे ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाली नस्ल मानी जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, विश्व की सबसे सर्वोत्तम ऊँट की नस्ल कौन सी है? तो हमारे ऑप्शन है option A Jaisalmeri, option B Malvi, option C Bikaneri, option D है मेवाड़ी।
क्वेश्चन नंबर 42 में सही आंसर है ऑप्शन सी बीकानेरी, जो कि विश्व में सबसे सर्वश्रेष्ठ ऊँट की नस्ल मानी जाती है। साथ ही साथ जो जैसलमेरी नस्ल है उसका उपयोग भारतीय सेना द्वारा किया जाता है। जो मेवाड़ी नस्ल है यह सबसे आलसी ऊँट की नस्ल मानी जाती है। जो मेवाड़ी नस्ल है स्टूडेंट, जो मेवाड़ी नस्ल है यह ऊँट की सबसे आलसी नस्ल मानी जाती है। और साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं, जो खराई नस्ल को तैराक ऊँट भी कहा जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, मेडिटेरियन नस्ल भूमध्य सागरी के पास जो पाई जाती है कि मुर्गी की प्रजाति नहीं है। तो हमारे ऑप्शन है option A Minorcan, option B है लेगोन, ऑप्शन सी है एनाकोना, ऑप्शन डी है Plymouth Rock. Question number 43 में सही आंसर है ऑप्शन डी प्लाईमाउथ रॉक, जो कि मेडिटेरियन नस्ल की मुर्गी प्रजाति नहीं है। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं, भूमध्य सागर नस्ल की मुर्गियों के अंडों का रंग सफ़ेद, जबकि अन्य जो मुर्गी की नस्लों के अंडों का रंग भूरा होता है। इंग्लिश नस्लों को टेबल बर्ड भी कहा जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, मुर्गी की सबसे भारी नस्ल कौन सी है? तो हमारे ऑप्शन है option A Jersey black giant, option B है कड़कनाथ, ऑप्शन सी है Rhode Island red, option D है Plymouth Rock. Question number 44 में सही आंसर है मुर्गी की सबसे भारी नस्ल option A Jersey black giant है। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं, जो कड़कनाथ है ये मुर्गी की सबसे हल्की नस्ल है। और जो सभी अमेरिकन नस्लें है ये द्विप्रयोजनी, द्विप्रयोजनी का मतलब होता है जिसमें मांस प्लस अंडा दोनों चीज़ें हो। साथ ही साथ जो वाइट लेग है वह जो वाइट लेग हॉर्न है वह विश्व की सबसे अच्छी लेयर अंडा नस्ल मानी जाती है, जबकि कॉर्निश सबसे अच्छी बॉयलर मांस वाली नस्ल मानी जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45, मुर्गी की कौन सी नस्ल लड़ाकू या भारतीय गेम के नाम से प्रसिद्ध है? तो हमारे ऑप्शन है option A Kadaknath, option B Aseel, option C Ghaghas, option D है बुसरा। क्वेश्चन नंबर 45 में सही आंसर है ऑप्शन बी असील, जो कि लड़ाकू या भारतीय गेम के नाम से प्रसिद्ध है। साथ ही साथ जो असील नस्ल है ये राजसी चाल और इसके अंदर सर्व सर्वोत्तम लड़ाकू गुण पाया जाता है। कड़कनाथ नस्ल जो कि इसके अंदर सर्वाधिक रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है और इसका जो मांस होता है वह काले रंग का होता है और इसका जो मांस होता है वह कामोत्तेजक बढ़ाने का उसके मांस में गुण पाया जाता है। स्टूडेंट, ये थे राजस्थान पशु परिचर भर्ती के PART B के टॉप 45 क्वेश्चंस। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर आपको रोज़ पशु परिचर के जीके और पार्ट बी की टॉप क्वेश्चन सीरीज देखने को मिलेगी, जिससे आप अपनी तैयारी का आकलन काफ़ी शानदार तरीके से कर सकते हैं। तो स्टूडेंट, वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।